गाइस कभी भी कोई भी कंपनी के फोन की जब मोस्ट अवेटेड सीरीज लॉन्च होने वाली होती है तो कंपनी उससे पहले उसका एक कोड नेम रखती है। जी हाँ, अब वो कोड नेम क्यों रखती है आपने ज्यादातर मूवीज में भी देखा होगा कि कोड नेम इसलिए होता है कि उसकी कोई भी इंफॉर्मेशन जो है वो जल्द ही लीक नहीं हो, क्योंकि जब जल्दी इंफॉर्मेशन लीक हो जाती है तो फिर उसके बाद में जो सरप्राइज कंपनी बना के रखती है ना उसके लॉन्च तक वो एकदम बेकार हो जाता है। अब इसी हिसाब से ऑब्वियसली सैमसंग ने भी किया है। सैमसंग की जो S24 series launch हो रही है उसका जो कोड नेम है वो म्यूज है। जी हाँ, अब यहाँ पर सैमसंग ने सिर्फ पहली बार नहीं किया है, इससे पहले भी ऑब्वियसली सैमसंग के जब फोन्स लॉन्च हुए थे तो काफी सारे कोड नेम सैमसंग ने रखे थे। मिसाल के तौर पर जब Samsung Galaxy S20 series launch हुई थी तो उसका कोड नेम हबल था। इसी हिसाब से S21 series का कोड नेम अनबाउंड था, 22 सीरीज का कोड नेम रेनबो था और फाइनली अभी 24 सीरीज का जो कोड नेम है वो म्यूज है। अब यहाँ पर गाइस जो ये इन्फॉर्मेशन निकल के आ रही है वो काफी लेजिटिमेट टिपस्टर है सैम मोबाइल की तरफ से, और उन्होंने दोस्तों बताया कि यहाँ पर दो बड़े अपग्रेड्स हमें इस फोन में देखने को मिल सकते हैं। एक तो ऑब्वियसली इसके कैमरा डिपार्टमेंट में है और दूसरा इसके परफॉर्मेंस में है। जी हाँ, लेकिन दोस्तों सबसे पहले मैं आपसे बात कर लेता हूँ मॉडल्स के बारे में। देखिए यहाँ पर जो कोड नेम निकल के आया है वो म्यूज 3 है। इससे पहले से मतलब काफी टाइम से कहा जा रहा था कि नेक्स्ट ईयर जब कंपनी S24 series launch करेगी तो उसमें प्लस डिवाइस नहीं होगा। आज के टाइम में जो हमें प्लस डिवाइसेस देखने के लिए मिलते हैं S series में सैमसंग की। लेकिन गाइस यहाँ पर इस कोड नेम से पता लग रहा है कि भाई इस सीरीज में भी कंपनी 3 मॉडल ही लॉन्च करेगी, क्योंकि ये जो है वो म्यूज 3 के नाम से है और म्यूज 3 जो है ना दोस्तों बताया जा रहा है कि कोड नेम है सैमसंग गैलेक्सी S24 ultra का। तो इसी हिसाब से म्यूज 1 और म्यूज 2 भी होगा जो कि सैमसंग गैलेक्सी S24 और 24 प्लस होगा। अब गाइस देखिए जो नेक्स्ट इंफॉर्मेशन है वो कैमरा से रिलेटेड है और मैं बात तो जरूर करूंगा कैमरा के बारे में, लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लो सब्सक्राइब। मतलब बिना सब्सक्राइब करे आप वीडियो देखते हो, आप प्लीज सब्सक्राइब करके वीडियो देखो तो हमें और ज्यादा मोटिवेशन होगा। और वीडियो को लाइक करना मत भूलना यार, मतलब बहुत अच्छा होता है जब आप वीडियो को लाइक करते हो तो वीडियो की रैंकिंग अच्छी होती है और इससे हमें और ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आपको वीडियोस देने का। अब आ जाते हैं दोस्तों हम कैमरा डिपार्टमेंट में, तो यहाँ पर देखिए एक बड़ी लीक ये निकल के आई है कि इसमें जो टेलीफोटो लेंस मिलेगा उसमें हमें 5x तक का ऑप्टिकल जूम देखने के लिए मिलेगा। अब इसको दोस्तों मैं ऑब्वियसली ये बड़ी लीक इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि अगर आप इसको कंपेयर करोगे सैमसंग गैलेक्सी S23 ultra से तो उसमें जो टेलीफोटो लेंस मिला था 3x तक ऑप्टिकल जूम उसमें हमें देखने को मिला था। लेकिन इस बार दोस्तों कंपनी ने 2x optical zoom बढ़ा दिया है, खास तौर से टेलीफोटो लेंस में। अब यहाँ पर जो मेगापिक्सल्स रहेगा टेलीफोटो लेंस का सैमसंग गैलेक्सी S24 ultra में वो 10 मेगापिक्सल का ही होगा। मतलब ये सेम वही मेगापिक्सल और वही लेंस हमें देखने मिलेगा जो हमें सैमसंग गैलेक्सी S23 ultra में देखने मिलता है। लेकिन गाइज यहाँ पर ऑब्वियसली जो बड़ा डिफरेंस है वो ये है कि कंपनी ने जो जूमिंग कैपेबिलिटीज है वो थोड़ी अच्छी कर दी है, तो ये जो है ना वो सही चीज है। साथ ही मैं अगर इसके पेरिस्कोपिक लेंस के बारे में बात करूंगा तो अभी तक यही न्यूज है कि वो सेम हमें 10x optical zoom के साथ में मिलेगा और ऑब्वियसली वो भी जो है ना दोस्तों 10 मेगापिक्सल का ही होगा। लेकिन यहाँ पर दोस्तों कैमरा से रिलेटेड जो दूसरी बड़ी लीक है और जो काफी टाइम से हमें सुनने में आ रही है कि इसमें 150x तक इस बार डिजिटल जूम देखने के लिए मिल सकता है। गाइस तो अगली बड़ी लीक निकल के आ रही है वो इसके परफॉर्मेंस को लेके है। अब यहाँ पर ऐसा पता लगा है कि इसमें लेटेस्ट प्रोसेसर तो मिलेगा ही। अच्छी बात यह है कि इसमें स्नैपड्रैगन 8 Gen 3 ही मिलेगा। अच्छा हुआ कि इसमें एक्सिनोस नहीं मिलेगा, ऑब्वियसली होम चिप है, लेकिन यहाँ पर काफी बेकार परफॉर्मेंस, काफी बेकार प्रोसेसर है। लेकिन गाइस इस बार जो स्नैपड्रैगन 3 मिलेगा वो ऐसा सुनने में आ रहा है कि 3 नैनोमीटर की प्रोसेसिंग पावर के ऊपर रहेगा, जो कि काफी अमेजिंग चीज है। अब यहाँ पर 1 नैनोमीटर से घट जाता है, लेकिन गाइज मैं आपको बता देता हूं कि ये जो नैनोमीटर से बहुत ज्यादा डिफरेंस क्रिएट करते हैं in terms of performance and optimization. लेकिन गाइज मैं आपको एक चीज बता देता हूं कि इससे पहले भी स्नैपड्रैगन ने इस चीज को क्लेम किया था कि जब नया प्रोसेसर आएगा तो वो जो है ना 3 nm की प्रोसेसिंग क्लॉक स्पीड के ऊपर आएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ क्योंकि स्नैपड्रैगन 8 Gen 1 जो है वो 4 nm पे था और 8 Gen 2 भी जो है ये भी 4 nm पे ही लॉन्च हुआ है। बस खास बात यह हो गई है कि इसको ओवरक्लॉक्ड कर दिया है कंपनी ने, खास तौर से सैमसंग गैलेक्सी S series के लिए। एंड नो डाउट परफॉर्मेंस भी जो है ना दोस्तों बहुत अच्छा है। लेकिन गाइस अगर इसके कंपैरिजन में मैं बात कर लेता हूं थोड़ी सी एप्पल के बारे में, तो देखिए यहां पर जब A15 bionic chipset थी तो उस टाइम पे एप्पल ने क्लेम किया था कि 4 nm का प्रोसेसर कंपनी लॉन्च करने वाली है जो कि A16 bionic chipset में आएगा, और ऐसा हुआ भी। जब कंपनी ने A16 bionic chipset निकाली तो ऑब्वियसली वो 4 nm की प्रोसेसिंग पावर के साथ में आया, जो कि एक अपग्रेड है फ्रॉम 5 nm processing power. लेकिन गाइस यहां पर देखिए वो टाइम पे स्नैपड्रैगन 8 Gen 1 जो था वो 4 nm पे था और A15 bionic chipset 5 nm पे था। लेकिन उसके बाद भी अगर हम बात करेंगे परफॉर्मेंस के बारे में तो आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस था A15 bionic chipset का as compare to Snapdragon 8 Gen 1। मतलब काफी चीजों में ऑब्वियसली डोमिनेट किया था उसने और अभी भी A16 bionic chipset is amazing. Anyways guys, तो यहाँ पर जो ये लीक निकल के आई है, स्नैपड्रैगन 8 Gen 3 भी जब आएगा तो वो भी ओवरक्लॉक प्रोसेसर ही रहेगा, खास तौर से सैमसंग S series के लिए। अब दोस्तों बात कर लेते हैं फाइनली इसके लॉन्च के बारे में। तो देखिए कुछ इतनी ठोस इंफॉर्मेशन तो निकल के नहीं आई है, लेकिन काफी टाइम से ऑब्वियसली इंफॉर्मेशन आ रही है कि 2024 के जैन या फेब के मंथ में हमें इसका लॉन्च देखने के लिए मिल जाएगा। अब यहाँ पर देखते हैं भाई, थोड़ा टाइम बाकी है, अभी आगे जैसे जैसे इंफॉर्मेशन आती रहेगी मैं आपको बताता रहूंगा। लेकिन आपको मैं बता देता हूं कि उससे पहले कंपनी लॉन्च करने वाली है सैमसंग गैलेक्सी S23 FE। जी हाँ, अब यहाँ पर FE से रिलेटेड मैंने प्रॉपरली सारी डिटेल बताया हूं, मतलब उसके कैमरा, परफॉर्मेंस, लॉन्च, सारी चीजें मैं एक्सप्लेन करके ऑलरेडी रख चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो यहाँ पर आई बटन में मैं लिंक दे दूंगा, जरूर से जाके चेक करना। और हाँ, तो अब तक तो आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पर रख लेना और लाइक भी कर देना। चलिए दोस्तों, इंशाल्लाह मैं मिलता हूं आपसे अपने अगले वीडियो में। जय हिंद।